लोकसभा से आज 49 सांसद सस्पेंड किये गए जिए, मलीश्टिवारीफ, ST हसन सस्पेंड किये गए गए हैं, सुप्रिया सुरे, शशित हरूर सस्पेंड किये गए हैं, साथ डिंपल यादो, दानिश हली का विनाम इसमें शामिल है तो आज सस्पेंशन हुआ है और उन्चा सांसत सस्पेंट किये गए हैं तो विपक्ष का जबर्दस थंगाम आज नजर आया और फिर उसके बाद ये फैसला लिया कर दिया गया है कि उन्चा सांसतों को विपक्षी उन्चास लोगसभा के सांसतों को कर दिया गया है निलंबित सांसतों के निलंबन पर अखलेश यादव का बयान सामने आया है बीजेपी किस मुझ से लोगसभा को मंदिर कहेगी यहां जनता से चुनकर लोग आते हैं सेमती असेमतियां हो सकती हैं, हमें अधिकार है कि हम सही बात करें ये का आए अखलेश यादव ने आज 49 सांसदों के निलंबन के बात सुनी भार्दी जन्ता पार्डी किस मूँ से लोक सवा को मंदिर कहेगी यहां जन्ता से चुनकर के लोग आते हैं अपनी बात क्याने की सेमती असेमती हो सकती है, अपनी बात रख सकते हैं यहां तमाम पुरानी बिल्डिंग में मनुस्मृती की चीजें रखी हैं कि यहां हमें अधिकार है कि हम अब सही बात करें ये सरकार सही बात सुनना ही नहीं चाहती है, सच्चाई से क्यों सरकार भाग रही है आज लगबग 40 MP, 40 से जादा MP सस्पेंड हो हैं और कल भी लगबग राजसभा और लोकसभा को मिला के 80 से जादा MP सस्पेंड हो हैं ये बहुत ही भागया पूर्ण है, डिमोक्रासी सेट अप के लिए जो वातावरन अब हम देख रहे हैं, जहां हम अपनी बात नहीं रख पा रहे हैं संसद में तो मैं समझती हूँ कि ये है टोटल फेलियर ऑफ दे गवर्मेंट है अगर गवर्मेंट ने इतने सारे MP को सस्पेंड किया, it is ultimately the failure of the government क्योंकि उनके छेतर के लोग देखते हैं कि हमारा सांसर सिर्फ तक्तियां लेकर विपग्वासदन में जाके हंगामे करता है काम का कोई काम नहीं हाँ पे हो रहा है, काम की कोई बात यहाँ पे नहीं हो रही है, सिर्फ हंगामे की राजनीती हो रही है ऐसे मैं बता ये प्रश निकाल कितना important है, zero hour कितना है, आज zero hour में मेरा बोलने का विशे था मुझे हाजिपूर को लेकर अपने विशेव को उठाना था, आंगनवाडी की महिलाओं को लेकर विशेव को उठाना था, पड़ ऐसे में जब आप सदर नहीं चलने देंगे तो अपने छेतर की भी जंता आपके उपर क्यों विश्वास करेगी, देखिएगा अभी जितनी ताकत है विपक्ष्टी अगली बार इससे भी आदी होगी, और 400 से जादा सांसद एंडिये के जीत कराएंगा और आज लोकसभा से सांसदो के निलंबन पर क्या बोले अधीर रंजन चौधरी और मनीश तिवारे आई आपको सुनवात है कि अधिन अर्की बिंटाइब इंसाइध पार्लामें ऐसे सुनाइध पार्लामें जी कि आप रहे पार्लीमानीज अग्षा इंटा को ने भाज़ को दो पेडिने ए सॉनाज ड्रोटिगास परिट पार्लामें पिर चैनल अमनीष सर आज आपको भी सस्बंट किया गया है तो क्या लगता है आपको सरकार क्या प्लान है आप लोगों को लेकर विपक्ष मुख संसद ही होगा ऐसा है कि सबसे दुर्भागत पूर्ण दिन है भारत के लोकतंत्र का पूरे विपक्ष को निलंबित करके ऐसे कानून पारत किये जाएंगे जो भारत को एक पुलिस चलेंगे अनन्द पांडे के पास अननद हम सुन रहे थे जितने भी सांसद थे विपक्ष के उनका क्या कहने काफी तीखी प्रतिक्रिया उनकी थी लेकिन आव विपक्ष की क्या रण नीती होगी इस आक्शन के बाद से उसको लेकर साहिमती दोनों पति तो पळम एस सब्के संसदों के आगे के रननेे थी तो लगातार ही लोग गांधी मूर्थी पर और साथी साथ नई संसंदस मकरद्वार उसके स्टेयर्स पर ही लगाता है यह प्रोटेस्ट कर रहा है विपकष का कहना है कि संसद भौण में सुनरक्षा स्थूा नहीं है कि स्पीकर कि संसद स्थना में शाय। लेकिन विपाख जो है उतने भासे संतूश नहीं है और यही वज़ा है कि आज 49 लोगसभा के सांसदों को सस्पेंड किया गया और इस सत्र में अगर लोगसभा के सांसदों को जोड़ लिया जाए तो अब तक इस सत्र में 95 लोगसभा के सांसदों को सस्पेंड किया गया तो साथ किया अगलावर भी यह उप्रिया सुले ने क्या है और शषी धरूर ने क्या कहा है सब्टेशन कुले कर आपको उनका बयान सउबात है That's right, so they have suspended another 42 people today. It's clear they want an opposition Mukt, Loc Sabha, and presumably they will do something similar in the Rajir Sabha. I think at this point we have to really start unfortunately writing the obituaries for parliamentary democracy in India. The basic principle of parliamentary accountability has been violated by the Home Minister not coming to the House to a. talk about what he has been telling the media outside and secondly to initiate a discussion, which would have been the right thing to do, neither of which has happened. Then when opposition protested that, demanding it, they were suspended. So today in solidarity with my colleagues, I too joined the protests and everybody literally who was present today has been suspended for the rest of the session. So this is the right thing to do. बापती जी कहते हैं कि आपने संसत की मरियादा भंग करी इसलिए आपको सस्पेंड किया जा रहा है एक कौन सी परिभाशा में सरकार से सवाल पूछना संसत की मरियादा भंग होती है संसत की मरियादा जब संसत में गालिया दी जाती है तब संसत की मरियादा भंग नहीं लेकिन जब भेजे बीजेपी के सांसद के पास पर सांसद पे हमला करने वालों को लाया जाता है उच सांसद के खिलाब कोई कारवाई नहीं दानिश अली को आप सुन रहे थे एक तरफा कारवाई की गई है ये आरोप सभी सस्पेंडेट सांसदों की तरफ से लगाया जा रहा है आज जिन सांसदों को लोकसभा के 49 सांसदों को सस्पेंड किया गया है उसमें कई बड़े नाम है वो अब हम आपको दिखा रहे हैं आज दस बड़े सांसदों को सस्पेंड किया गया है और अगर आज और कल के सस्पेंशन को मिला कर देखा जाये तो भारत के संसदी इतिहास का ये सबसे बड़ा निलंबन है एक सो एक तालीस सांसदों को अब तक निलंबित किया जा चुका है लोकसभा और राज्यसभा को अगर हम मिला कर देखें तो ये आकड़ा एक सो एक तालीस तक पहुँशता है कुमार विकरान्त हमारे सयोगी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है कुमार आकरामक नजर आ रहा है विपक्ष आरोप ये लगाया जा रहा है कि ताना शाही वाली हरकते की जा रही है और संसत की गरिमा को खत्म करने की कोशिश की जा रही है ये तक कह रहे हैं सांसा जो ओपोजिशन है जो इंडिया गजबंधन है उसके तमाम नेताओं का क्या रुख नज़र आ रहा है आगे क्या होता देख रहे हैं आप ये देखे आपसे चंद महीने पहले या कहें कि पांच राज्यों के जो नतीजे आए उसमें चार राज्यों में कॉंग्रेश के मूर्ती खानी पड़ी और जिस तरीके से इंडिया गडबंधन के बीच अर्विंद केजरीवाल ममता मनर जी अखलेश यादा और कॉंग्रेश क को लगता है कि ये वो मौका है कि ये वो फेविकॉल का काम करें और हम सब एकजूट होकर 2024 की लडाई पिछली बातों को भूल करके एक बार आगे बढ़ें और कॉंग्रेश के सूत्र भी यही कह रहे हैं कि जो बैठक शाम को होगी उसमें जो ये हो रहा है संसद में ये फे 200 सीटे उसको देने को तयार है अपोजिशन जबकि कॉंग्रेस 300 सीटों पर लड़ना चाहती है लेकिन एक बात पर सहिमती बनने की संभावना है कि 400 से साड़े 400 सीटों पर बीजेपी के खिलाफ इंडिया गड़बंदन का एक उम्मीदवार हो पहली बात ये पहली बात ये मेरे पास तो कोई शब्द नहीं है क्या सोचके ये नया संसद बनाया जे इसको लोकतंतर का कबरिस्थान बनाना है जो पार्टी खुद कहती थी जेटली जी सुश्मा जी खुद कहते थे कि डिस्रप्शन इस पार्ट ऑफ डिसेंट अब जब कुछ चीज की चर्चा करना च होई और ये एक क्या नया एक रूल सेट कर नया मकाम सेट किया जा रहा है कि इस नहीं पर्लमंट में इस सिरफ बींद की गौली खाकर आजाओ सुबह कि युक्कि मुह नहीं खोलना है कान आख कुछ नहीं सवाल पूचना विपक्ष का काम क्या है सवाल पूछना अब सवाल पूछेंगा तो बाहर फेक दिये जाएंगे मैं तो हैरान हूँ ये लोग तंतर में क्या हो रहा है बहुत दुख की बात है और वहीं TMC सांसद ने सभापती की मिमेक्री की राहूल के सामने सभापती का मज़ा को दाए TMC सांसद कल्यान बैनिर जी ने मिमेकरी की ये वो तस्वीर है जिस पर आज संसद में जबरदस संग्राम हो सकता है वीडियो में दिख रहा है कि टीमसी सांसद कल्यान बेनर जी राजसबा सभापती जगदीद धनकड की मिमिक्री कर रहे है इस जोरान बाकी सांसदों के अलावा राहूल गांधी भी मौके पर मौझूद रहे राहूल के हाथ में फोन भी दिखाए दे रहा है जिससे लग रहा है कि वो सभापती की नकल करने वाले कल्यान बेनर जी की वीडियो बना रहे है अब बीजेपी इस पूरे मामले को लेकर हमलावर हो गई है वही कॉंग्रेस नेता अचारे प्रमोध कृष्णम ने ट्वीट किया कि संसत को सड़क छाप बनाने वालों को देश माफ नहीं करेगा उपराश्रपती का मखौल उणाना बेहत दुर्भाग्य पूर्ण और लोकतंत्र का मजाक है एक और एहम खबरे सदन में बोले सभापती धन्खड मजाक उडाना शर्मनाख है ऐसी हरकत स्पिकार नहीं है जद्वीद धन्खड ने बयान दिया है और कहा है कि इस तरीके से मजाक उडाना शर्मनाख है गिरावट की कोई हद नहीं है कि गिरावट की कोई हद नहीं है आपके एक बड़े नेता एक सांसद के एस संसद ये विवार को वीडियो कर रहे थे आपसे भी बहुत बड़े नेता हैं वो मैं तो यही कह सकता हूँ सद बुद्धी आए कुछ तो सीमा होती होगी कुछ जगे तो बक्षो कुछ जगे तो बक्षो कुछ जगे तो बक्षो Office of Chairman Rajya Sabha and Office of Speaker is very different. Political parties will have their cross currents, they will have exchanges, but imagine a senior leader of your party Videographing another member of another party Mimicry of the Chairman, Mimicry of Speaker, how ridiculous, how shameful, how unacceptable निलंबित सांसिदों के मुद्धे पर लोक सभा में आज भी जूर्दार हगामा हुआ प्रोच सदन है मेरा आग्रह आपसे कि आप चर्चा करें समवात करें यह तक्तियां लेकर सदन में मर्याधित आच्रण नहीं है और हम सबने भी तह किया था सामुई कुरूप से निर्ने हुआ था कि हम तक्तिया लेकर नी आएंगे फिर मैं आपसे आग्रह कर रहा हूं आप अपनी अपनी सीट पर जाकर बेठें पश्टिकाल महत्पूर्ण समय होता है हर विशे पर हर महत्पूर्ण मुद्दों पर आपको चर्चा करने का आउसर दिया जाएगा यह सदन आपका है सदन की मर्यादा बनाने हम सब की सामई जिम्मेदारी है और सदन हमेशा नियमों परपायों परंपा परपाटियों से चलता है प्रसत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच जबर्दस गतिरोद नसर आ रहा है निलंबन के बाद संसद परिसर में तमाम संसद धरने पर बैठे हुएं और आज कॉंग्रिस नेतर राहूल गांधी उनसे मिलने पहुँचे विपक्ष ने सरकार पर मनमानी करने का आरोप लगा लोकसभा राजेसभा के संसदों के निलंबन पर सियासी घमा सांतीज है आज संसदों के निलंबन और संसद सुरक्षा चूक के मामले पर राहूल गांधी, मलका अरजुन खटके और शरत पवार समें तमाम विपक्षी संसदों ने गांधी प्रतिमा के सामने विरोध इस बीच निलंबित संसदों ने सदन में सरकार पर ताना शाही करने के आरूप लगाए, मैं मलका अरजुन खटके ने कहा कि देश के इतिहास में पहली बार इतने संसदों को निलंबित किया गया है, सरकार अब लोगों को डरा कर लोगतंतर खत्म करना चाहती है लोगों को अपना डिमाकरसी खतम करना चाहती है मही समाजवादी पार्टी के संसद प्रोफेसर राम गुपाल यादब ने कहा कि सरकार लगातार विपक्ष को दरकिनार कर रही है कि जिस तरीके से लोगों को संसद सदस्यों को निलंबित किया जा रहा है उसके बाद लगते ही नहीं है कि उसके विपक्ष का कोई ओचित रह गया इनके दिमाग में कॉंग्रिस महा सचिव रर्दीप सुर्जेवाला ने कहा है कि सरकार विपक्ष मुक्त संसद चाहती है लेहाजा लोगतंत्र की हत्या की जा रही है क्या अब संसद एक इमारत का नाम है जिसमें सवाल नहीं पूछे जाएंगे जिसमें एक तरफा मोधी सरकार का डायलोग होगा और सब लोग उस पर ताली बजाएंगे और अगर कोई सवाल पूछेगा तो उसे संसद से बाहर निकाल दिया जाएगा तो फिर ऐसी संसद के माएने क्या है क्योंकि संसद बिल्डिंग का नाम नहीं संसद इस देश की प्रजातांत्रिक आत्मा का नाम है इस देश में समयधान की सुरक्षा का नाम है इस देश में प्रजातंत्र को प्रबुद करने की एक इमारत का नाम है वो इंट और मिट्टी से बनी हुई इमारत नहीं इस देश की कुर्बानी की परिपाटी पर बनी हुई बुनियात पर बनी हुई इमारत इस देश के मौलिक अधिकारों के आधार पर बनी इमारत का नाम संसद है और आजू संसद की उस हर मरियादा को बुल्डोजर के नीचे कुचल कर तहस नहस कर दिया है मोधी सरकात ने और आज बीज़ेपी संसदिया दल की बैठक में पिये मोधी ने कहा कि कुछ दल संसद की सुरक्षा में सेंध की घटना का समर्थन कर रहे हैं यह बेहत खातक है, साथ सेकेंड्स में देखिए पिये मोधी की बड़ी बात है आज संसद लाइबरेरी परिसर में बीज़ेपी संसदिया दल की बैठक हुई बैठक में संसद की सुरक्षा चूक के मामले पर प्रदानमंतरी मोधी ने विपक्ष पर सवाल उठाए कुछ लोगों की किस्मत में सकारात्मक काम करना नहीं होता। प्रधान मंतरी ने विपक्ष पर तंज गस्ते हुए कहा कि बीज़पी संसदिय दल की इस मीटिंग हॉल में अभी जो जगा खाली है ऐसा लगता है अगली बार ये जगा भी भड़ जाएगी। प्रधान शोका होटेल में तीन बजे होने वाली इंडी अलायंस की बैठक में लोग सभ़ चुनाव की रणनीती तैयार होगी। मध्य प्रदेश, 36 गड़ और आजस्थान की रतीजों ने भी इंडी अलायंस को नए सिरे से सोचने पर मजबूर कर दिया है। ऐसे में आज की बैठक में 27 विपक्षी दलों में सीट बटवारे पर मतभेद और बढ़ सकते हैं। तमाम अटकलों के बीच ये भी जान लीजे कि आज की बैठक में इंडी गठवंदन का मुखे जंडा क्या होगा। अनीती बनाई जाएगी। बड़ी बात यही है कि पिशली तीन बैठकों से इस बार हालात अलग हैं। तीन राज्यों में बीजेपी की बंपर जीत के बाद इससे पहले 17 दिसंबर की बैठक टालनी पड़ी थी। इंडिया गठवंदन की बैठक से पहले एक बार फिर से पोस्टर पॉलिटिक्स से प्रेशर बनाने की कुशिश की जा रहे हैं। पठना की सडकों पर ये पोस्टर नितिश कुमार के समर्थकों ने लगाए हैं। पोस्टर पर देखा जा सकता है कि नितीश को जीत की गैरेंटी के तौर पर दिखाये गया है और लिखा है अगर सच में जीत चाहिए तो फिर एक निश्य चाहिए एक नितीश चाहिए अगर सच में जीत चाहिए तो फिर एक निश्य चाहिए एक नितीश कह रहे हैं कि उन्हें कुछ नहीं चाहिए वैसे जब कर लालू परसादी आदफ नितीश के साथ डेपटी सीम तेजस्वी आदफ दिल्ली पहुंचे तो उनसे भी नितीश को लेकर सवाल किये गए सब की एक ही है और सबका एक ही मकसद है कि फिरकाप्रास शक्तियों को हम लोग जो है सकता से बेदखने लोगों करें और आज दिल्ली के अशोका होटेल के एक रूम में दोपहर दो बजे राहुल गांधी और उद्धफ ठाकरे की अलग से मुलाखात होने जा रही है यह मीटिंग इसलिए महत्पूर मानी जा रही है क्योंकि आज सामना में लिखा गया है कि कॉंग्रेस को गडबंधन का महत्व समझना चाहिए इंडिया की बैठक से पहले ही शिफसेना उधफ गुट की ओर से कॉंग्रेस को नसीहत दी जाने लगी मुखपतर सामना में लिखा गया की भारा जोडो यातरा की शुरवात ही मध्यप्रदेश से हुई लेकिन कॉंग्रेस की सबसे दारूर पराजे MP में ही हुई तीनों राजे इंडिया ने नहीं बलकि कॉंग्रेस ने गवाए कॉंग्रेस जीत का केक अकेले खाना चाहती थी इसलिए मध्यप्रदेश में अखिलेश यादव को जान बूच कर दूर रखा गया सामना में आमादी पाटी का जिकर करते हुए कॉंग्रेस को बड़े भाई के तौर पर भूमिका निभाने की सलाहती गई और वहीं आपकारी मामले में अर्विंद केजरिवाल एडी के सामने पेश नहीं होंगे एडी ने समन भेजकर 21 दिसमबर को उन्हें पूछताच के लिए बुलाया है देखे पूरी खबर दिली के मुख्यमंतरी अर्विंद केजरिवाल 21 दिसमबर को दिली शराब घोटाले के मामले में एडी के सामने पेश नहीं होंगे जानकारी आप सांसद रागफ चड़ा ने दी उनके हाजर ना होने की वज़वी बताई सब लोग जानते हैं कि मान्नी मुख्यमंतरी जी 19 तारीक से विपस्ना पे प्रस्थान करेंगे वे रेगुलरली जाते हैं विपस्ना के लिए और ये उनका प्री स्केड्यूल्ड प्री अनौंस्ट प्लान है वे वकीलों से सला करकर क्या जवाब देना एडी को जवाब देना नहीं देना क्या करना अगे की रन्नीती कानूनी जरूर तै करेंगे लेकिन ये बात आप सब जानते ही हैं कि एक प्री स्केड्यूल्ड प्री अनौंस्ट भोशित कारिकरम है मान्नी मुख्यमंतरी जी का कि इससे पहले 2 दिसंबर को एडी ने केजरिवाल को पूछ ताच के लिए बुलाया था लेकिन केजरिवाल जाच एजनसी के सामने हाजर नहीं हुए बीज़पीस मामले को लेकर केजरिवाल पर लगातार हमलावर है महियामाद भी पार्टी का कहना है कि केंदर सरकार एजनसियों का सहारा लेकर डड़ दिखाने की कोशिश कर रही है अयुद्या में भवे राम मंदिर के उद्घाटन के तैयारियां की जारी है समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अकलेश यादों से राम मंदिर के उद्घाटन समारों में शामिल होने को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने क्या जवाब दिया देखिए इस रपोर्ट मे राम मंदर में राम लला की पराण पृतिस्ठा प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के हाथों होगी इसके लिए 22 जनवरी की तारीक तै की गई है इसके बाद ये मंदर भक्तों के लिए खोल दिया जाएगा कई विपक्षी पार्टियों नेताओं को भी प्रांट प्रतिष्ठा में शामिल होने के लिए ने उता दिया गया है इस बीट समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष जब नॉयडा पहुंचे तो उनसे रामलला की प्रांट प्रतिष्ठा को लेकर सवाल किये गए किसी जिस पर निमंतरन नहीं हो गुज नहीं सकता अब ये बताइए अब ये भी कंट्रोल करना है कि निमंटरन भगवान राम किसको देंगे यह कंट्रोल तो नहीं होना चाहिए जिसको हम और आप हमारे साथ ही ने सनातन धर्म की बात कहीं याद करिए और हम सब बच्पन से जानते हो सीखे जिसको भगवान बुलाते हैं उन्हीं को मौका मिलता है अब जब बुलाएंगे तो हम लोग जाएंगे उनके नियुक्ता से हमारा नियुक्ता कहले ने देना भगवान आप और हम सनातनी नहीं त वर्डशिप अक्ट लागू नहीं हिंदू पक्ष की याचिकाओं पर सुन्वाई होगी ज्यानवापी में पूजा के अधिकार का केस चलेगा मुस्लिम पक्ष की सभी पांच याचिकाएं हाइप से खारिच कर दी गई है आज एरबाद हाइकोट ने अपने फैसले से साफ कर दिया कि ज्यानवापी को लेकर दायर हिंदू पक्ष की याचिकाओं पर प्लेस अफ वर्डशिप अक्ट लागू नहीं होगा जबकि मुस्लिम पक्ष की सभी पांच याचिकाएं खारिच कर दी गई इनमें पूजा की अधिकार की मांग को चुनौती देने वाली तीन याचिकाएं तो ASI सर्वे के आदेश को चुनौती देने वाली दो याचिकाएं थी मुस्लिम पक्ष ने Places of Worship Act का हवाला दिया था फैसला सुनाते हुए कोट ने ट्रायल कोट को छे महीने में सुनवाई पूरी करने को कहा 1991 का दाखिल किया गया है वाज संख्या 610-1991 देट इस डॉट बाट बाइप सेक्शन फोर आप दी प्लेसे जाब वर्सीप स्पेशल प्राविजाड एक 1991 कोट को लोवर कोट को डायरेक्ट किया की इसके एक्सपेडिस ली चूंकि 32 साल व्यतीत हो चुके हैं इस केस को फाइल किये वे इसलिए तुरंत एक्सपेडिसेस डिस्पोजल इस केस का करें और लोवर कोट को डायरेक्ट किया है कि विदिन 6 मॉंथ इसकेस को फाइनल जज्जमेंट जो है वो प्रनाउंस करें ज्यानवापी को लेकर एक और बड़ा आदेश है कि इसका साइन्टिफिक सर्वे होगा इलावाद हाई कोट ने यह आदेश दिया है ये पता चलना चाहिए कि ये मंदर है या मश्जित ज्यानवापी परिसर दोनों नहीं हो सकता हाई कोट ये भी कहा ऐसा रिपोर्ट के आ ज्यानवापी परिसर का वजू खाना इलाका सील है यह एक बहुत बड़ा अतिहासिक फैसला है क्योंकि बहुत दिनों से यह मामला लंबित है और अप्लिकेशन्स डाल करके केवल मामले को लटकाया जाया बिल्कुल जाये जाने से किसी को रोक नहीं है एक पंच अगर फीडित है तो उसे उपर की अदालत खुली हुई है नियाले में जाने के लिए वो जा सकती है और एहम खबर है मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री शिवरास सिंग चौहान ने दिल्ली में बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड़्डा से किये मुलाकात बैठक के बाद शिवरास सिंग चौहान ने का कि सेवा ही संकल्प है करीब डेड़ घंटे तक दोनों नेताओं के बीच दिल्ली में मुलाकात हुई है आपके सामने है बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड़्डा और शिवरास सिंग चौहान की मुलाकात हुई है करेंगे राज करेंगे राज में थे अपने बारे में सोचता है अगर आप एक मिसन के लिए काम करते हो तो पार्टी ते करते हैं आप कहां काम करो हुए उन्हें बहन और भाई का प्यार अमर है उसका किसी पद से कोई संबंद नहीं